करनाल के आरके पूरम में ससुराल पक्ष से तंग आकर एक युवक द्वारा बुद्वार को फासी लेकर अपनी जीवन लिला समाप्त कर ली गई थी मरने से पहले मिरितक नेक सुसाइट नोट भी छोड़ा था जिसमें उसने अपनी पतनी समेत पांच लोगों को मोत का जिमेदार ठहराया था युवक की मोत के बाद परिजनों ने शव को लेने से इंकार कर दिया लेकिन मोके पर पहुँची पुलिस द्वारा दिये गए समवेदन हीन बयान से परिजन और भड़क गए और वो पुलिसिया कारवाई से असंतुष्ट नजर आए हालाकि पुलिस द्वारा मामला दर्ज कर लिया गया है लेकिन वीरवार को परिजन नयाय की आस लेकर जीला सची वाले पहुचे और एसपी गंगा राम पुनिया से विस्तार से पूरी बात चीत की तथा आरोपियों की गिरफतारी की मांग भी उठाई परिजनों के साथ दर्जनों की संख्या में लोग भी मोजूद रहे एसपी से बात करने के बाद परिजन संतुष्ट नजर आए और उन्होंने शव लेने की भी हामी भर ली परिजनों का कहना है कि वह है पूलिस कप्तान के आश्वासन से संतुष्ट है लेकिन आरोपियों की गिरफतारी शिग्र होनी चाहिए ताकि ऐसे वाके और किसी के घर में ना घटित हो हाँ जी दोस्तों मैहुत तरून मदान और इस समय आप समचार एक्सपर देख रहे हैं मैं अभी एक बज़र्ग से आपकी बात करूंड जाओंगा सर आज आज आप यहां सपी साब से मिलने हैं आगर क्या मामले है सब्सक्राइब करेंगे आपके बेटे कासा कदम सकत कदम क्यों उठाना वड़ा है वह उन से परसान था वो दमगया देते थे सब्सक्राइब करेंगे देज के और डीवी एक्ट यह सारे खर्च्च वह ममकद में जुठे लगा रहे हैं यह मामला कोट में विचारा दिन है चार साल से यह बन मुटा अब कर से चल रहा था पती पतनी के बीस्टे मां यह तो वह रुद्व पुर्रती थी बहु भी और ल सब्सक्राइब करा तो यह सादी करना चाहती ती मैं उसके साथ मेरे बाब अपने कर नहीं करी मैं तेरे नाम का बच्चा नहीं किनका नाम लिए अपनी पतनी का अपने ससूर का और जो इसका चाचा लगता है अजे वर्मा जिसके खिलाप चार साल पहले भी चार पांच साल पहले भी 306 का मकदमादार होया था और उसकी पतनी समा अजे वर्मा की पतनी समा और अजे के फादर धरमपाल और एक जो करनाल में परदान राजकुमार है वो भी उने के साथ मिला हुआ था तो इन चे बंदों से परसान होकर के मेरे लड़के रे सुसाइड किया अश्पी ने अश्वासन दिया के जल्द कारवाई करेंगे हम संतुष्ट है ये एस्पी साब के अस्वासन से हम संतुष्ट है आप क्या लगते हैं भाबी हुआँ मैं यही कहना चाहूंगी कि S.P. साब ने आश्वासन दिया है कि कारेवाई होगी और निश्पक्ष जांच होगी पूरे मामले की तो हम उन पे विश्वास करके हम अब यहां से जा रहे हैं बहुत विश्वास करते हैं और उनके अकॉर्डिंग 4-5 दिन में कारेवाई हो और वो लड़की और वो सब की गिरफतारी हो जाए ताकि आज हमारा लड़का गया कल किसी और का ना जाए तो यह जेट थे वो मांसिक दबाव तो यह था कि हमें पैसे दो पैसे के बिना हम फैसला नहीं करेंगे और अगर पैसे नहीं देते तो 10 साल भी चला के रखो 10 साल चलेगा केस तो ये ये दस साल ये दस साल की बात से उनको लगा कि मेरी जिन्दगी तो फटम हो गई शादी को कितने साल हो गए था 2015 में शादी हुई थी उनकी इस्पी साब ने बोला है निस्पक्स कारवाई की जाएगी और वो की जाएगी थोड़ा की हो जाएगी आप प्रदांजी अभी तक नहीं ली थी क्योंकि हम पुलीस प्रशासन की कारेवाई से संतुष नहीं थे और वो उसको डिले कर रहे थे पर अभी कि एस्पी साब के अश्वासन से हम अब उसको कलेक्ट करके और अंतिम संस्कार कर देंगे उन्हों नहीं यह आश्वासन दिया है कि चार-पांस दिन में निश्वक्ष जांच होने के बाद उनकी गिरफतारी हो जाएगी अब मेरे साथ मुझूद है मृतिक लड़की की बहन में उनसे बाद करने का परयास करूँगा अब मैं आप क्या इस्वासन दिया है कि वो जल्दी कारवाई करेंगे मेरे भाई को इस्वासन चाहिए बस हमें और कुछ नहीं चाहिए तोर पर समझोते कि कोई आसार नहीं बन रहे थे वो 40 लाग के डिमांड कर रहे थे वो मारे पास नहीं थे तब ही फैतला करेंगे 40 लाग रुपे दो मन मुटाव था वो क्या शादी के कितने दुनों के बाद शुरू हुआ था कैसे वो वही रहती थी मेरे भाई के पास ही यहां तो पंदरा दिन रही है मेरे बंबी पापा के पास है वो वहीं से अपना लड़ती जड़ती थी अप देड़ साल बाद वो अपना चली गई थी अपने किसी और से अफेर थे उसके तरह करेंगे हमारे साथ मुर्य तक युवक की बहन अब मैं आप से आपकी बात करवाना चाहूंगा करनाल के वरिष्ट समाज से भी प्रीतपाल से पनुजी बहीं दो मिट चला जो उनके पास ह कैसी घटनाओं के बारे में आशिवाक्याओं के बारे में आप क्या कहना चाहेंगे आप एक सुल्जे हुए है और बड़े ही वरिष्ट समाज से भी है आपने कई मसलों को सुल्जाने को बात कि देखेंगे तो पिछले 10-15 दिन के अंदर कई मामले सुसाइड के आ चुके ह और सुसाइड एक ऐसी चीज है जो विक्ति डिप्रेशन में आके करता है तो मुझे लगता है कि हम लोग जो परिवारों में जगड़े होते हैं इस परकार के कोई होते हैं उन्हें पहले पंचैतों का सिष्टम होता था लोग सुल्जा लेते थे आजिकल कोटों में लड़ करते हैं तो वो अन्फेर मीन जो है वह इस प्रिकार के व्यक्ति को इना कोई डिप्रेशन में जाकर सुसाइड करता है तो यह गलत है मुझे लगता है कि सुसाइटि को जो इस बारे में चिन्ता करने चाहिए जितने भी इस फ्रिकार के परिवारी की जगड़े हों या को औ प्रदेश आएं कल उनका जो आईओ गया था वहां पर बंसी लाल उसका नाम है सेक्टर बत्ती चौंकी से उसने बजाए इनके प्रती संवेदना दिखाने के इनी को दमकाने का प्रयास किया जो परिवार ने मुझे बताया है परिवार ने बताया कि जब हमने उसको यह कहा कि बाद हम उनको औरेश्ट करेंगे जैसे एसपी साव ने आज समझाया उनने बड़े अच्छे तरीके से बात करी कि देखो आपका मुकदम अंदर्श हो गया अगर हम बिना चार पेपर उस पे लिए रिकॉर्ड पे लिए बिना सबूत साथ में लिए उनको औरेश्ट कर ले मिलेगा यही चीज कल अगर आयो ने की होती तो इनको यहां आने की नौबत ही ना थी तो यही हमने एसपी साब से रिक्वेस्ट करी कि एक तो उसमें आयो चेंज किया जाए उन्होंने तुरंत जो है वो चेंज किया जाए दूसरा आयो लगाया जाए और परिवार को यह श जो लौ आये हैं उनका बेनिफिट भी है कहीं ना कहीं एक डर पैदा होता है वोमेंस के खलाब क्राइम करते हुए चाहे वो रेप की बाते हो चाहे वो डौरी हो लेकिन कहीं ना कहीं ना कहीं कुछ महिलाएं जो है मैं कल एक शोशल मीडिया पे एक वीडियो देख रहा था एक महिला का बियान था कि जब मेरी और मेरे पती का जगड़ा हुआ तो मेरे पती मुझे साथ ले जाना चाहते थे लेकर मेरे परिवार और लोगों ने मुझे उखसा कर जो है उस समय और आज के आज मेरे पती तला करके दूसरी शादी कर चुका और मैं अपने गर पे कर सकता हुँ टो वो जो साथ वाले लोगों का वेवार होता है वो परिवार बनाने के बजाये परिवार बिखेर देता है तो मुझे लगता है कि एक तो इनकुनूने का दुरूप्योग नहीं होना चाहिए दूसरा कम से कम जो पंच्छयेत के लोग हैं उनका ये फर्च बन साथ को सभी कि वागगे उस केस को मझबूत करना भी उतना छेourी है तो परिवार संतुप्र ने कह कि मिसीन करेंगे एस्पि थारा ओर मैं उम्मिद करता हूँ कि परिवार को नया। दोस्तों मैं बता दूँ इस समय मैं मुझूदू करनाल के करनाल के मिनिस अच्छी वाले मैं आपको बता दूँ कर लेकर अपनी जीवन लिला समाप्त कर ली गई थी तो उसने अपने सप्राल पक्ष के पांच लोगों पर आतम अत्या का अरोप लगा था उसके बाद जब बोरवी को ने उठाएंगे तो सब्क जब यो था यहां बयान दिया गया कि अगर आप डैडी बोड़ी को ने उठाएंगे तो आपके साथ भी पुलीश कार्वे की जायगी इन सब अपने परिवार के नियाए के लिए और नयाए पाने के लिए आज परिवार के सदसे स्पी गंगा रामपूनिय जिसे मिलने के लिए पहुंचे जहां उनके अशवाशन के बाद वो डेड़ बोड़ी लेने को भी तैयार होगे हमने परिवार के कई सदसों से बात्ची दिकी और विश्ट समास से भी परिटपाल स कुछ लोग ही रोग बनने के चकर में उंगले लगाने का काम करते हैं जिससे वह परिवार नजदीक होनी के बज़े और दूर होता जा रहे हैं एसे लोगों से टेपरिवार के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारी चैनल को लाइज शेर और सब्सक्राइब करें बहने वाद जबेदी बैंक्वेट्स लाये हैं इंक्रेडिबल मेरिज पालस राजगराना और फिनेस्ट बैंक्वेट आल जाती गार्दन प्र्टी वोल्ड गार गातर्टेंग, जब्सक्राइब एक रूटे लागर, इसलिए, पार्ट निए, पार्ट लॉड़ानग, वेडियन प्रटी आसपूरोग टांड, तोर लिएक चर्टारइब।